हेलो नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं बाबा अनिल लखनऊ से। मैं एक गांव में बैठा था। बहुत से ग्रामीण जनता मेरे आसपास थी और रात का समय था। मैं जो हूँ मतलब बहुत मनोरंजन हो रहा था क्योंकि भूत प्रेत पे बात चल रही थी और मुझको अपना ज्ञान भी बखारना था, है ना। लेकिन हमसे भी ज़्यादा ज्ञान बखारने वाले वहाँ पर थे। उन्होंने ऐसे ऐसे प्रेतों के बारे में बताया कि वो अब जो है ग्रामीण अंचल में सुनाई पड़ते हैं। वास्तविकता में तो होते हैं, लेकिन जो भाषा जो वो होता है सिर्फ ग्रामीण अंचल में होता है। तो उन्होंने बताया, भाई एक जो होता है तीन चार किस्म बताए प्रेतों के। एक प्रेत जो होता है जो कोई भी पुरुष या स्त्री या बच्चा या किशोर या जवान जो पानी में डूब के मरता है, पंडब्बा पंडौआ प्रेत कहलाता है। और भैया एक प्रेत होता है लटकैया प्रेत, है ना। और जो है जो वाहन से कुचल मतलब एक्सीडेंट से जो मरते हैं कुचल के सड़क के ऊपर, वो तुरंत पिशाच बन जाते हैं। मैंने कहा धन्य हो महाराज, इतनी तो प्रेतों के बारे में जानकारी मुझको भी नहीं है। तो मैंने कहा आप हमको बताइए कि ये प्रेत मुझको कहाँ मिलेंगे और कैसे मैं देखूँगा। कहते हैं तो उसमें से एक बोला, बाबा जी आपको थोड़ी दूर आम के बाग की ओर ले चलूँगा, आप खाना ना खा लीजिए और अच्छी तरह से जो है क्या कहते हैं लस्सी उस्सी पी लीजिए, कुछ ताकत लाइए, भरपेट खाना खाइएगा, क्योंकि ये जो प्रेत है लटकैया प्रेत, ये बहुत ही भयंकर होता है। मैंने क्यों कि ये जो होते अब मतलब क्षणिक आवेश में जाके आम के पेड़ में लटक के फांसी लगा लेते हैं और मर जाते हैं। मर जाने के बाद वो लटकैया प्रेत कहलाते हैं और वो उसी बाग के इर्द गिर्द मंडराते मंडराते रहते हैं। मैंने कहा, यार तो फिर तुम कब दिखलाओगे? उन्होंने कहा, बाबा जी धैर्य रखिए, आज जैसे अमावस की रात है, चारों तरफ गहरा अंधेरा है, मैं आपको ले चलूँगा। दो लोग और बोले, बाबा जी मैं भी साथ चलूँगा। लटकैया प्रेत से आप क्या बात करते हैं, अब वो आपको कैसे उठा उठा के पटकता है, हम लोग भी देखेंगे। हमने कहा, वाह बेटे, मतलब दिखलाने में ले जा रहे हो तुम हमारे साथ, क्या डब्ल्यू डब्ल्यू एफ वाला कुश्ती लड़वाना चाहते हो? मतलब वो पहलवान पता नहीं किस गम में आके उसने फांसी लगा ली, उसके अंदर क्रोध की इतनी भावना होगी, वो तो सही में उठा उठा के पटकेगा। क्या बाबा जी, तो उनमें से जो जिनके घर में ठहरा था उन्होंने कहा चलिए खाना तैयार है, खाना खा लीजिए। तो मैं गया, उन्होंने बहुत बढ़िया मेरे मनपसंद अरहर की दाल, आलू की सब्जी, एक और किसी चीज़ की सब्जी थी, अचार, पापड़, जो कुछ बेचारे कर सकते, और दही का एक कटोरा, बहुत बड़ा कटोरा, मतलब पाव भर दही तो हमारे ख्याल से कटोरे में आ गया होगा। उसमें ढेर सारी शक्कर डाल के, मतलब संकोचवश पहले गुड़ डाल रहे थे, तो फिर कहा कि भाई बाबा जी शहर के हैं तो शायद गुड़ पसंद ना करे, तो शक्कर डाल देते हैं। तो उसमें जो उन्होंने पाँच छः चम्मच शक्कर डाल दिया और मेरे सामने रख दिया, और गरम गरम रोटी आ रही थी, पता नहीं कितनी खा गया। मैं ऐसे भी पाँच छः रोटी तो खाता ही हूँ, ज़रा बड़ी होती है, तो गाँव की रोटी थी तो मैं पता नहीं कितनी रोटी खा गया। गर्मा गर्म रोटी मिल रही है, उधर जो है अरहर की दाल और आलू की सब्जी, अचार, पापड़, आ हा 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 हा, मुँह में पानी आ गया। मैंने भरपेट भोजन किया। फिर पाव भर दही मैं अकेले सड़क गया। उसके बाद जो है मतलब थोड़ी देर बाद उन्होंने कहा, बाबा जी रात के ग्यारह बज रहे हैं, अब आप चलिए लटकैया प्रेत से भिड़ने के लिए। हमने कहा हमको सिर्फ देखना है, कि चलिए। तो मैं जो हूँ अपने साथ ईएमएफ मीटर ले गया था, मोशन सेंसर भी ले गया था।
वहाँ जब मैं गया, खूब अंधेरा था। बाग में बड़े बड़े आम के पेड़ लगे थे। अमावस की रात थी और शायद ये हमारे घर से अप्रैल, मई का महीना था। कम से कम इस घटना को चार पाँच साल हो गए। मैं उत्तर प्रदेश के एक गाँव में आम के बागान में हूँ। लटकैया प्रेत देखने की इच्छा थी। मैं अपने साजो सामान के साथ वहाँ पर था। खूब अंधेरा। पेड़ पर बैठा उल्लू बोला, ओ ओ। और मेरे साथ जो लाया था और दो लोग और थे। कह रहे, बाबा जी, उल्लू बोल रहा है। हमने कहा, समझते हैं बेटा, सारी ज़िंदगी शमशान घाट और किले खंडहरों में बिताई है, कब्रिस्तान में, नदी किनारे बिताई है तो उल्लू की पहचान तो जानता ही हूँ उल्लू कैसा होता है और उल्लू का पट्ठा कैसा होता है। फ़िलहाल तो मैं आपके लटकैया प्रेत से मिलने आया हूँ। तो जो है मैं बढ़ता गया। एक आम का पेड़ था, उसमें फलों से, आम के फलों से लदा पड़ा था। बड़े बड़े आम थे, शायद जिसको हम लोग मलिहाबादी आम कहते हैं। छः छः सात सात आठ आठ इंच के आम लटक रहे थे और शायद जो है पकने की अवस्था में होंगे, अभी पके नहीं थे लेकिन होंगे। तो एक आम के पेड़ के पास ले जाके बोला, बाबा जी यही पेड़ है। एक राजेश नाम के लड़के ने घर में पिताजी ने डांटा, क्योंकि वो दिन भर मोबाइल लेके इधर उधर घूमा करता था, खेत के काम में रुचि नहीं रखता था। तो पिता ने उसको डांटा, कहा तुमने पढ़ाई लिखाई तो छोड़ दी है, अब मोबाइल लेके दिन भर इधर उधर मारे मारे फिरते हो आवारा लड़कों के साथ, खेती खमारी कुछ करते नहीं, मैं बूढ़ा आदमी तुम लोग के घर पेट पाल रहा हूँ, तुमको शर्म नहीं आती, कुछ काम धंधा क्यों नहीं करते हो, ना खेती में मन लगे, शहर चले जाओ, चले जाओ, मेहनत मजदूरी करो, कुछ तो पैसा कमाओगे। साल दो साल बाद मैं तुम्हारी शादी करने वाला हूँ, तुम्हारी बहनें सब सियानी हो गई, उनकी शादी करनी है, कहाँ से मैं कर पाऊँगा। तो खूब सुनाया लताड़ा। लड़का जो है कहने लगे, आज के बाद से आप मुझको कुछ भी नहीं कह पाएंगे, आप मुझको बुलाएंगे तब भी नहीं आऊँगा, मैं जा रहा हूँ और अब मैं नहीं लौटूंगा।
माँ बेचारी कहने कि रुको रुको, अपने पति से कहने लगी, लड़के के बाप से, क्या तुम हमेशा कुड़ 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 करते रहते हो? अरे जवान लड़का है, आज कह दिया कह दिया, कुछ अपना काम धंधा सोच ही रहा होगा करने के लिए, तुम बीच में क्या बोलती हो? तो जो जब माँ ने बाप को लताड़ा, बाप को समझ में आया कि जवान बेटा है, इस तरह से रूठ के चला जाएगा तो बुढ़ापे की लाठी कौन बनेगा, कौन सहारा देगा? दो दो लड़कियाँ और हैं जिनकी शादी करनी है, उस शादी में भागदौड़ कौन करेगा, शादी की जिम्मेदारियाँ कौन निभाएगा? ये सोच के वो लड़के के पीछे दौड़ा और वो था समय अमावस्या का, वो भी शनिवार का दिन था, शनिश्चरी अमावस्या। और लड़का कुछ देर दौड़ा, फिर अंधेरे में गायब हो गया। बाप बेचारा राजेश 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 करके पागलों की तरह दौड़ा उसके पीछे, लेकिन अंधेरे में वो किस तरफ गया नहीं मालूम पड़ा। थक हार के बहुत दूर तक देख दाख के अंधेरे में उसको कुछ दिखता भी नहीं, वो चला आया गांव। गांव वालों ने कहा, इस बुढ़ापे में जवान लड़के को डांटते तुमको अच्छा थोड़ा ना लग, लगा होगा, क्यों डांट दिया? ज़बरदस्ती का डांट दिया, भुगतो, पता नहीं कहाँ चला गया होगा गुस्से में। जब कह रहा लौट के नहीं आएंगे, पता नहीं कहाँ शहर निकल गया हो, कहाँ निकल गया हो, है ना। तो तब तक किसी को अंदेशा नहीं था कि कोई वो कदम उठाएगा, ऐसा कोई कदम उठाएगा। सब गांव वाले अपना टार्च वार्च, लाठी वाठी जो कुछ जिसके हाथ में था लेके सब राजेश राजेश करके खेतों खमाड़ों में, बाग में सब जगह तलाशने लगे, लेकिन वो कहीं नहीं मिला। थक हार के सब लौट आए। उन्होंने कहा कि अब जब जरा सूरज की रोशनी हो जाएगी तब फिर से ढूंढेंगे। पाँव फटा, मतलब सूरज की किरणें पड़ी, करीब साढ़े छः, छः साढ़े छः का समय था, चारों तरफ रोशनी हो गई। सब लोग उनके घर के दरवाजे पे आ गए, राजेश के पिता के दरवाजे पर। कहा चलो ढूंढते हैं कहाँ पर है, और पूछा राजेश लौटा कि नहीं, कहने नहीं लौटा। तो उन लोग ढूंढते ढूंढते अरे वो इसी आम के बाग में पहुँचे और उनको देख के चीख निकल गई कि राजेश जो है एक आम के मोटे डंगाल में नायलॉन की रस्सी लटका के अपने फांसी लगा ली और वो ज़मीन से कम से कम चार फुट ऊपर उसके पैर हवा में लटक रहे थे, जीभ निकली थी और शायद पेशाब भी निकल गया होगा।
और वो उसकी आँखें निकली पड़ी थी। शायद बहुत ही भयानक रूप से उसकी मौत हो गई। फिर पुलिस को इन्फॉर्म किया गया, पुलिस आई, लाश को तुड़ाया, पंचनामा वगैरह हुआ, पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। फिर लाश को जब पोस्टमार्टम दूसरे दिन हुआ शहर से तो फिर लाश को उनको हैंडओवर किया गया। लाश को वो ला के और वहीं पर जो शमशान घाट था गाँव का, वहाँ पर उसको, उसकी अंतिम संस्कार कर दिया गया। यहाँ तक तो ठीक था। उसके बाद जो हुआ, वो अकल्पनीय, अविश्वसनीय है। उस बाग के साथ और भी लोगों के बाग थे। अब रात में जो है बाग की रखवाली करने की कोई इधर उधर के लोग आके आम चुरा के ना ले जाएँ तो रखवाली की जाती है बाग में। लेकिन जो है लोगों ने यदि चारपाई बिछा के सोने की कोशिश की तो वो जो है जब उनको पता नहीं कैसे गहरी नींद आ गई और जब उठे तो देखे दूर कहीं शमशान घाट में नदी के किनारे, नदी भी बहती थी उस गाँव में, नदी किनारे या किसी जो है क्या कहते हैं वहाँ जंगल में पेड़ के सहारे पड़े हैं मस्त मौला होके। वो ये नहीं समझ पा रहे थे कि वो बेचारे सब सोए थे तो बाग की रक्षा के लिए बाग में, लेकिन ये कहाँ नदी किनारे शमशान घाट में किसी टीले के ऊपर और जंगल में पेड़ के सहारे कैसे लेटे हुए, कुछ समझ नहीं आया। उन्होंने कहा हो सकता है कि हम लोग सोए ना हो, रात में निकल गए हो। इस तरह से होने लगा। एक बार कुछ लोग जिनका बाग था, शहर से कुछ लोग आए थे, तो जो है रात में बाग में पार्टी हो रही थी, मुर्गा वुर्गा बनाया जा रहा था, मछली बनाई जा रही थी और उस मछली और मुर्गे की जो खुशबू पूरे बाग में फैली थी। रोटी वोटी सब घर से बन के आ गई थी। बस थोड़ी ही देर था खाने का। सब लोग जो है बैठे बैठे कुछ भी कर रहे थे, चाहे शराब पी रहे हो चाहे कुछ भी कर रहे हो, उससे हमें मतलब नहीं। मतलब वो बस खाने का इंतज़ार कर रहे थे। रोटियाँ सब परोस दी गई और जो मुर्गा बना था उसको कटोरियों में डाला जाने लगा। मछली जो बनी थी उसको भी प्लेट पर रख दी गई। सूखी सूखी मछली और गीला मुर्गा और रोटियाँ।
लेकिन ये क्या, इससे पहले कि वो कोई कौर उठाते खाते या वो, सबके प्लेट से रोटियाँ गायब, सबके कटोरियों से मुर्गा गायब, सबके प्लेट के ऊपर जो सूखी बढ़िया तली हुई मसालेदार मछलियाँ रखी थी, सब गायब। लोगों पर बिल्कुल हाहाकार मच गया, ये क्या हो गया, कहाँ चले गए सर? तो कहा कि अब जिस हड़िया में, पतीले में सब बना था, कढ़ैया में, उसमें जरा सा भी माल नहीं बचा, सब ख़त्म। मतलब खाया किसी ने नहीं। और कम से कम क्या कहते हैं, दो ढाई किलो मुर्गा था, मछलियाँ थी ढेर सारी, रोटियाँ थी, कुछ भी नहीं बचा। बस तब से वो बाग जो है हॉन्टेड हो गया। डर के मारे रात में उधर से कोई भी नहीं जाता, ना उस बाग की रखवाली करने जाता। सुबह होती तो उन लोग देख दाख लेते, जो भी छिड़कना इड़कना होता करके। रात में तो भैया कोई भी नहीं जाता। और बाग में ऐसे भी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होती। कीड़े लगे हों तो कीटनाशक दवा छिड़क दी जाती है, बीच बीच में पानी से छिड़काव हो जाता है जिससे नमी बनी रहे। और जो है घास फूस यदि आम के पेड़ के आसपास निकले तो उसको साफ़ कर दिया जाता है। भाई इतना ही जो काम होता है। फिर जब फसल पक जाता है तो उसकी नीलामी होती है। नीलामी होती है तो लोग बाग उसको पूरा नीलाम जब हो जाती है, मनमा मनमाफिक दाम से खरीद लेते हैं। फिर उस ठेकेदार या जो जिसने खरीदा उसकी हो जाती संपत्ति। अब वो वहाँ से आम तुड़वा के और बड़े बड़े आम की लकड़ियों से बने बक्से में भर के शहर को भिजवाना शुरू कर देता है। फल बहुत थे, लेकिन उस हिसाब से फल यदि भरे जाते थे दिन में भी, तो यदि एक पूरा आम का जो मतलब बक्से बना के फल, उसमें कम से कम पाँच किलो, किसी किसी में दस किलो आम आता है, तो पता चला दो तीन किलो उसमें से गायब हो गया। जब तक वो सर के ऊपर लाद के ट्रक के ऊपर लादते तो इतना हल्का हो जाता है, देखने वाले आश्चर्यचकित हो जाते कि आम कहाँ गए। धीरे धीरे वो भुतहा आम का बगीचा फेमस हो गया। लोग बाग परेशान हो गए। ठेकेदार जिसने लिया था आम का बाग खरीदा था, उसको लाखों रुपए का नुकसान हो गया।
क्योंकि जितना आम उसने सोचा था कि इस बार भरपूर कमाई होगी, उसमें से दसवां हिस्सा भी नहीं बचा। भरा हुआ दस किलो का पूरा पूरा बक्सा और जब उठा के ट्रक में लादा गया या ट्रक में भी सही सलामत लद गया, जब शहर पहुँचा तो उस पेटी में से मात्र दो ढाई किलो आम निकले, वो भी सड़े गले अच्छे नहीं। इस तरह से वो जो है पूरा बाग जो है भुतोहा हो गया। आम की फसल जो है जिसने ख़रीदा था वो बेचारा सर पकड़ के रोने लगा कि भुतोहा बाग का आम कौन खरीदेगा, कौन खाएगा, कहाँ, घर के काम में भी नहीं ला सकते। अब ये सब हो रहा था बहुत तेज। अफवाह ये फैली, ये सब करो, कुछ करो या ना करो, राजेश जिसने फांसी लगा के आत्महत्या कर ली है, लटकैया प्रेत बन गया है, वही ये सब कर रहा है। कुछ लोगों ने जब आम की फसल सब निकाल ली गई, ठेकेदार बचे कुचे आमों को लेके चला गया, साए साए करते हुए वीरान से पेड़ खड़े, तो कुछ लोगों ने सोचा रात में वहाँ पर हैं, लेकिन उनको क्या कि जब वहाँ पर रात में बतियाते बतियाते सो गए तो एक एक थप्पड़ पड़ा, किसी के थप्पड़, किसी के लात पिछाड़ी पर, और सब हड़बड़ा के उठे। दिखाई कोई नहीं पड़ रहा, लेकिन दनादन थप्पड़, लात, घूंसे, तो बेचारे जान बचा के भागे। बस उसके बाद से रात में उस बाग में कोई भी नहीं गया। ये थी कहानी बाबा जी। अब आप आए हैं, कितने लात कितने घूंसे खाएँगे और हम लोग को खिलाएँगे, ये तो भगवान मालिक है। रात का अंधेरा बढ़ता जाता। मैं ग्यारह बजे चला था, साढ़े ग्यारह बजे करीब पहुँच गया था पूरा तिमझाम के साथ, और इस समय रात के करीब साढ़े बारह पौने एक बज रहे थे। अभी तक तो कुछ नहीं हुआ था, लटकैया प्रेत तो मुझे दिखा नहीं, ना मेरे मोशन सेंसर ने काम किया, ना E M F reader reader ने काम किया। और मैंने उन लोगों से कहा, क्या तुम लोग परेशान करते हो, यहाँ ना भूत ना सूत, और जो है चले आए तुम लोग भूत को देखने के लिए, ना भूत है ना कुछ है, सब बेकार की अफवाहें हैं। उन्होंने कहा नहीं बाबा जी, थोड़ी देर रुक जाइए फिर तो देखिए।
तब तक करते करते अचानक जैसे लगा कि कोई ऊपर से रस्सी का फंदा आया और मेरे सर पर से होते मेरे गले में फंस गया और भैया वो कसने लगा और मैं उस रस्सी को पकड़ के जैसे कोई आम के पेड़ पर खींच रहा हो। मैंने कहा, अरे बाप रे बाप तो फांसी लग गई। मैंने ज़ोर से कहा, बचाओ बचाओ। सब लोग दौड़े, पैर पकड़ के खूब दम लगा के खींचा, रस्सी टूट गई। मैं धड़ाम से नीचे गिरा। जल्दी से मेरे गर्दन पे जो फंसी हुई गांठ थी रस्सी की, उसको खोली गई और पानी वानी पिलाया गया। मैंने कहा, यार ये तो अजीब है, जिसने जिसने बचाया था, अब भाई भगदड़ मच गई। किसी के लात पड़ा, किसी का घूंसा पड़ा, किसी का थप्पड़ पड़ा है। और भैया तेज तड़ाक से एक थप्पड़ जो मेरे पड़ा, मैंने कहा अब रुकना ठीक नहीं। मैंने मोशन सेंसर ई एम एफ जो क्या कहते हैं मीटर उठाया, झोले में रखा और दौड़ा जितनी तेज दौड़ सकता था। मतलब मड़िहल घोड़े तो नहीं, मड़िहल घोड़ा भी कभी कभी उसके पीछे पेट्रोल यदि लगा लीजिए उसके उसके पिछवाड़े, तो वो जैसे दौड़ेगा वैसे मैं भी दौड़ने लगा। साथ साथ वो बेचारे तीन लोग वो भी दौड़े और दौड़ते दौड़ते हम जहाँ पर आए थे वहीं पर आके बैठ गए। लटकैया प्रेत बहुत भयानक होता है। फांसी लगाने के बाद वो प्रेत बन जाता है। वो लोगों को परेशान करने में अपनी जो है जिस ज़िंदगी भर कर नहीं पाया, वो वासनाएं उसमें शेष रहती हैं। यदि वो कामुक प्रवृत्ति का होता है तो बाग में गई हुई औरतों की इज्जत पर भी हाथ डाल देता है। और यदि वो खाने पीने का शौकीन है तो उस बाग के आसपास जो कुछ भी लेके कोई भी जाता है तो उसको वो झोला सहित गायब कर देता है। और ज़्यादा यदि बदमाशी किसी ने की तो जैसा मेरा हाल होता है वैसे उसका भी होता है। मैंने कहा भैया अब मैं नहीं जाऊंगा लटकैया प्रेत को देखने। हाँ, मौका मिला तो पंडुब्बा जो पानी में डूब के मौत होती है, या जो क्या कहते हैं और किसी तरह से मौत, जैसे एक्सीडेंट से जो मौत होती है, उनके प्रेत क्या करते हैं वो ज़रूर देखने का शौक़ है। इस तरह से ये हॉरर स्टोरी मैं ख़त्म कर रहा हूँ। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। होली हो गई, रंग खेल लिया, गुजिया खा ली, लेकिन मुझको किसी ने भी नहीं पूछा फ़ोन करके, बाबा जी गुजिया खाओगे, पापड़ खाओगे। और मुझको ना गुजिया मिली, ना पापड़ मिला, ना सेव मिला। हाँ, जो तीन चार साल पहले जो घटना मेरे साथ बाग में हुई थी, थप्पड़ पड़ा था, वो आज भी याद है। उसी याद के सहारे यदि आपको ये हॉरर स्टोरी अच्छी लगी हो लटकैया प्रेत की, तो आप मुझे प्लीज़ मारिएगा नहीं। हाँ, अपना घूसा उठाइए और जो अंगूठे को लीजिए और लाइक वाला बटन ना दन्न से मार दीजिए। उसके बाद जो घंटा बना हुआ रहता बगल में, उसको पुट से दबा दीजिए। इससे होगा क्या कि क्या कहते हैं, मेरी जितनी भी नई नई वीडियो आपके पास पहुंचने लगेगी और मेरा एक मेंबर और बढ़ जाएगा सदस्य। और आपके एक लाइक करने से, शेयर करने से मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा। कहानियाँ लोग वाग और भी पढ़ेंगे, नए नए लोग मेरे मेंबर बनेंगे और कुछ पैसे की भी आमदनी हो जाएगी। जय हिंद, जय भारत। होली की शुभकामनाएं। कल शब शब ए रात था। मेरे मुसलमान भाइयों ने अपने अपने पूर्वजों की याद में कब्रिस्तान को साफ करके कब्रों पर मोमबत्तियाँ जलाई और उनको क्या कहते हैं, भेंट पूजा की, फूल चढ़ाए, अगरबत्तियाँ जलाई। ये त्यौहार देखिए, होली और शब रात दोनों यूपी में हुए और कहीं से भी कोई हमको ऐसा समाचार आज तक नहीं मिला कि कहीं कोई दंगा फसाद हुआ हो। ये हमारे शायद बाबा जी का कमाल है, योगी जी का। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, स्वच्छ भारत, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। नमस्कार।